अशोकनगर में गर्मी की दस्तक के साथ ही जल संकट का दौर भी शुरू हो गया है, जिसे लेकर विधायक हरि बाबू राय ने मैदान संभाल लिया। विधायक ने जल संकट को लेकर कलेक्टर को पत्र लिखकर जल समस्या से अवगत कराया। देखिए रिपोर्ट।
प्रदेश में इन दिनों गर्मी का सिलसिला शुरू हो गया है, जिसे लेकर जिला प्रशासन अधिकारियों ने अपनी कमर कस ली है। वहीं अशोकनगर जिले में भी जल संकट देखने को मिला, जिसे लेकर विधायक हरिबाबू राय ने अधिकारियों से पत्राचार भी किया। वहीं MP News से बातचीत करते हुए विधायक ने जल संकट को लेकर नगरपालिका अध्यक्ष नीरज मनोरिया पर भी हमला बोला। उन्होंने बताया कि अशोकनगर विधानसभा सहित नगरपालिका क्षेत्र में आने वाले समय में जल संकट गहराएगा और पीने के पानी के लिए त्राही त्राही मच जाएगी। इस दौरान उन्होंने क्षेत्र में बढ़ते भूमाफियाओं के आतंक को लेकर भी अपनी बात रखी।
अरे आप क्या अच्छी बात कर रहे हैं साहब, जल संकट पड़ा नहीं है, शुरू हो चुका है, लोग परेशान हैं, पानी नहीं है और भटक रहे हैं यहाँ वहाँ। कल मैं कलेक्टर साहब से भी मिला था और मैंने इस समस्या के लिए उनसे बात भी की थी और उन्होंने भी आश्वस्त किया है कि आने वाले समय में पूरी तैयारियाँ उन्होंने इस संकट से निपटने के लिए की हैं। इसके बाद मैं पीएचई के ई साहब से भी मिला था। साढ़े तीन सौ बोर की मैंने अपने विधानसभा के लिए मांग की है कि जिससे कुछ राहत मिले। साथ ही मैं करीब उनके साथ आधा घंटा बैठा ई साहब के साथ और मैंने उन्हें हर प्रकार से गांव-गांव की जानकारी दी कि कहां-कहां कितनी परेशानी हो रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि पीएचई विभाग के जो नलकूप हैं या हैंड कम हैंडपंप हैं वो ख़राब पड़े हुए हैं। इनकी नल जल योजना पूरी तरीके से फैल है। ले दे के कुल मिलाकर यह है कि लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग फैल है और उनको बार बार मुझे दिन में हो सकता है बीस बार फ़ोन करना पड़े, दस बार फ़ोन न करना पड़े। मेरे पास तो सवेरे से लोगों का आना जाना लगा रहता है और सब पानी की मांग करते हैं। तो अब मेरा तो मैंने उनको कल ये बोला भी है कि अब यदि मेरे पास ज़्यादा किसी दिन भीड़ आएगी या हर दिन भी आएगी तो मैं हर दिन लेके आपके कार्यालयों पर आऊँगा। नगर पालिका अध्यक्ष ये नहीं बोल सकते कि ज़िले में नहीं है, नगर पालिका की सीमाओं के अंदर वो बोल सकते हैं कि संकट है या नहीं है, पर मैं ये बोल सकता हूँ या बोल रहा हूँ कि संकट है, जल संकट है। और मैं तो मोहल्ले मोहल्ले में जा रहा हूँ, लोग मेरे यहाँ सवेरे से आके बैठ जाते हैं, पचास पचास महिलाएँ मेरे दरवाजे पर बैठती हैं, चिल्ला चोट करती हैं, मुझे मुझे ये कहती हैं कि हमने आपको बनाया है तो आप हमारी सुनवाई करो, और ये मेरा दायित्व भी है। और मैं लगातार सीएमओ साहब को इस संबंध में फ़ोन करता हूँ, उनके अधिकारियों को करता हूँ, माननीय अध्यक्ष जी से ही मेरी बात होती है। पर जल संकट ज्यों का त्यों बना हुआ है। माननीय अध्यक्ष जी नगर पालिका ने ये बोला है कि एक तारीख से टैंकरों के द्वारा पानी सप्लाई किया जाएगा तो फिर पानी की समस्या पे कुछ काबू पा पाएंगे। देखिए, आचार संहिता लग चुकी है और अब कोई भी विधायक हो या जनप्रतिनिधि हो, अब वो कुछ करने की स्थिति में नहीं है। अब ये तो क्या है कि जो प्रशासन है उनको ही ये करना है। हम लोग तो केवल जनता की बात सुन सकते हैं, प्रशासन तक पहुंचा सकते हैं। यही अब हमारा दायित्व लगभग जब तक कि चुनाव नहीं हो जाते हैं इतना ही बचा हुआ है। तो मेरा ये कहना है शासन प्रशासन से कि वो इस तरफ चिंता करें और नहीं तो लोग बाग जो है ना, पशु भी, पशुओं को पानी नहीं मिल रहा है, भारी समस्या है। और मुझे आश्वस्त किया है कलेक्टर साहब ने कि वो इस समस्या का समाधान निकाल लेंगे।
बहरहाल अब देखना होगा कि अलीराजपुर में बढ़ते जल संकट को लेकर जिला प्रशासन की ओर से क्या कदम उठाए जाते हैं। Bureau report, MP news, Ashoknagar.